नमस्कार दोस्तों, CSC VLE help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको कि UTI के माध्यम से आप ई पैन कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे। तो अगर आप भी ई पैन कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, वो भी UTI के माध्यम से, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले हमें चले आना है एक वेबसाइट पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक को क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से वेब पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको पैन नंबर मांगेगा, तो जिस व्यक्ति का आपको ई पैन कार्ड डाउनलोड करना है उसका पैन नंबर आप यहाँ पे एंटर करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे डेट, मंथ ऑफ बर्थ या फिर मंथ ऑफ इनकॉर्पोरेशन डालेंगे, मंथ एंड ईयर। जैसे किसी का डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तो आप यहाँ पे ज़ीरो आठ उन्नीस सौ सैंतालीस मानेंगे डेट ऑफ बर्थ या वो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन वाले जगह पे। डेट ऑफ बर्थ इंडिविजुअल के लिए होगा और दुकान, बिजनेस, कॉरपोरेट के लिए डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन या इनकॉर्पोरेशन होगा। ठीक है, जीएसटी मैंडेटरी नहीं है। कैप्चा आप डालेंगे, फिर सबमिट पे क्लिक करेंगे। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो आपके मोबाइल और ईमेल आईडी दोनों ही पे ओटीपी जनरेट का ऑप्शन चला आएगा। और कुछ एरर आता है तो हम कौन सा एरर आएगा वो हम थोड़ा समझ लेते हैं। सबसे ज़्यादा आने वाला एरर ये है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपने जो डेट ऑफ बर्थ एंटर कर रखा है वो इनकम टैक्स के डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड के हिसाब से मैच नहीं कर रहा है, मतलब आपने डेट ऑफ बर्थ सही से नहीं डाला है, उसको फिर से आपको डालना है। ठीक है, पहला एरर। और दूसरा एरर काफ़ी ज़्यादा आता है कुछ इस प्रकार से। ठीक है, इसका मतलब है कि आप जिस पैन कार्ड का ई पैन कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं वो या तो एनएसडीएल से बना है या फिर उसमें सुधार या कोई लेटेस्ट काम जो है एनएसडीएल के थ्रू से हुआ है, इसीलिए आप UTI से इसे ई पैन कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। अगर आपको ई पैन कार्ड डाउनलोड करना है तो वो एनएसडीएल से जाके आपको ट्राई करना होगा। ठीक है, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो कुछ इस प्रकार से आपको ऑप्शन आ जाएगा आपका। और यहाँ पे ईमेल और मोबाइल दोनों ही पे आप ओटीपी जनरेट कर सकते हैं, या फिर चाहे तो ईमेल या मोबाइल पे जनरेट कर ले। फिर कैप्चा आप डालेंगे, गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, फिर आपको मोबाइल नंबर पे या ईमेल पे ओटीपी चला आएगा। उस ओटीपी को आपने यहाँ पे वेरीफाई करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। फिर पेमेंट गेटवे का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको आठ रुपये छब्बीस पैसे पेमेंट करने होंगे। अब चाहे तो आप debit card, credit card, net banking, wallet के माध्यम से आप पेमेंट कर देंगे। अब जैसे ही ये पेमेंट कंफर्म हो जाएगा वैसे यहाँ पर ऑटोमेटिक एक डाउनलोड का ऑप्शन चला आएगा और आपकी ईमेल आईडी पे भी ये डाउनलोडिंग का लिंक चला जाएगा और ई पैन कार्ड का अटैचमेंट वाला मेल भी चला जाएगा। ठीक है, तो आप चाहे तो डायरेक्टली ऊपर देख सकते हैं, पहला मेल अटैचमेंट वाला है तो वहाँ से जाके ई पैन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ पे कोई दिक्कत आ रही है, आप डाउनलोड करना चाहते हैं डायरेक्टली, तो सेकंड वाले मेल पे चले जाएंगे और यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करते ही ओटीपी जनरेट होगा। उस ओटीपी को वेरीफाई करने के बाद आपका ऑटोमेटिक यहाँ पे डाउनलोड प्रोसेस शुरू हो जाएगा और ई पैन कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। उस जैसे ही उस ई पैन कार्ड पर क्लिक करेंगे आप, कुछ इस तरह से आपको पासवर्ड मांगेगा और पासवर्ड होगा आपका डेट ऑफ बर्थ। जिस व्यक्ति का आप ई पैन कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं उसका डेट ऑफ बर्थ, जैसे किसी का डेट ऑफ बर्थ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस है तो यहाँ पे one five zero eight one nine four seven ये इसका पासवर्ड होगा। पासवर्ड ओके करते ही पैन कार्ड आपके सामने चला आएगा। फिर आप इसे चाहे तो प्रिंट कर लें या फिर पीडीएफ में सेव करके आप रख सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा एक छोटा सा वीडियो जहां पे मैंने आपको बताया कि यूटीआई के माध्यम से आप ई पैन कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have nice day. जय हिंद, जय भारत।